असलाम अलेकुम, कैसे आप सब लोग, तो आज मैं सिंपल खाना बनानी जारी हूँ, तो आप देख सकते हूँ, जो रूटीन का जो होता है वही, क्योंकि रूटीन के खाने नहीं बनाना बताती हूँ, रोज मर्णा में, तो दाल चावली होता है, और वही रिपीट रिपीट है लिपीट तो नुजी तो में तुवर्जाल, भनानाओंगी उसके बार में चावली घजी, जो अवा से बना हूँ, यह जादे बनाओंगी आज में, क्योंकि यह ज्यादा मुर्णा में मनाई जाती हूँ, ऐसे लिबना आभा जाती ही, ग्हाल पत्की लेकर निकालते है और जो काउली रंटल होती है रहे पीछी पीछी पीचिभी जो लाल को बड़न होती है निकालते हैं तो सबसे पहले मैंने तुवर दाली हूँ जीरा, हल्दी और नमग इतीन चीजे आपको खता है ये डालनी होगी उसके बाद में लसुर, कांदा, मिर्ची ये चम्मत से डाला क्यों डालते हैं फुड़ा बता ही नहीं इस वजे से तो देखे कांदा, टमाटा, लसुर, मिर्ची बड़ने के लिए ढाल दिया और इसको कुकर लगा क्या आपके सबसे आप 3-4 माले जितने आपको माले होतने और हमेशा बोलाए को करकर अखकन लगाने से पहले हमेशा मिक्स करना और फिरी को करकर अखकन लगाना कोई भी चीज आप पकाना चाते हैं उसके बाद में ये बगार का है तो बगार में भी आपको पता है तूर दाल में जीरा लगता है राई लगती है मिर्ची अदरक लसु लगता है तो ये सारी बगार की चीजे हो गई ये देखिए उबल गई मेरी दाल आपको चार माननी दो माननी सिटी आपके रिसाफ से आप कितना आपको गलाना है दाल को वो रिसाफ से आप दाल को कुकर में डाल के सिटी मानने तो मेरी दाल उबल गई है अब मैं बगार दू तो भूब चार्जर तो भी सिस्टर ने में राके दी है इस वजे से देख से तो यह दो जब तक बगार नहीं कुछी तरीके से फ्राइब होगा मैं नहीं डालोंगी दाल यह ज़िजन है क्यूकि दाल का फ्राइब जो फ्राइब करने के लिए रखा है बगार देने के लिए जो तक लाए अच्छा नहीं होता तब तक हमको बगार नहीं देएं कि अब सिस्टर इने कुछने कुछ प्रालम सब्सक्राइब मेरा भी अपनी परसना कुछ प्राइब में जिसकी वेजे से फेस करनें तब है ठीक नहीं नहीं दिए अभी तो ठीक फ्रेसे बहतर है अल्द अगर बना डालूंगी तो पता नहीं आप लोगों क अच्छा लगेगा नहीं लगेगा रिजनी के में रोज वटानी मनाती हूं ज्यादा तर वठानी की जिसीजन ही और तुवर जाल और ही बनता है तो अल्ड़ी भी तुवर जाल की रेसे पी डाल चुकी है तुवर जाल की अच्छे से फ्राइब हो गया है और थोड़ा फ्राइब करेंगी क्योंकि जैसी दाल डालूंगी नहीं जितना फ्राइब का वो है ना वो सब दाल में अरोमा आ जाएगा और आपको पता भी नहीं चलेगा क्या आपने दाल को बगार दिया है तो रीजन यही चीज होती है जल्दी से बगार को ठाग दीजिए क्योंकि उसका जो एरोमा होता है और बाहर ने उड़के चले जाए उसी में जह जाए तो तो यह चाओली की भाजी साफ करके चाड़न के अंदर धोके इसको अच्छे से सुखा दे इसका एक पानी का फत्रा निकल गया तो मेरी सिस्टर दोके गई थी और चाड़न के अंदर रखके गई थी कि इसका पूरा पानी निकल जाए और साफ हो जाए अब इसका बगार छे से आठ कांदे मैंने ली हूं और आठ से दस के उपर ही लसुन की फकड़े ली हूं चार पांच आठ या पांच छे मिर्चिया ली हूं आदो ए करण बन सकते हैं चाड़ी काड़न में भी आते है इस वजए से पत्ते वाली चाड़ी की लिए अले मेंगी मिलेकर आपको कभी भी कोई भी सिजन में सको लेने जाओ आपको ये महेंगी मिलें और ए खाने को बहुर टेस्टी लगती है तो देखिए मेरे अधे से ज्याधा में भर विए झानदे से जन्दा में आपको बचा अब ये तके से हम इसको प्राइे करें करा प्राइ करने में तो टाइम भी जाते हैं और हमको खड़े भी नहीं है, पालग दूप अच्छे भी सुख रहे हैं, जो कि जब हम इसमें डालते हैं बगार में, तो क्या होता है, पुरा भाजी पानी फोटी, अगर आपकी भाजी गूली रहेगी, तो वो इसमें और पानी पा यूट अच्छे से हो गई है, अश्चे से हो गई है, नगजी बगार है तो जब पूरा ठाइस से फ्राइ ओ जाएगा और फिन पहरे हो जाएगा जितनी भरी मूए डेक्षी तो पूरी भी आपको खाली लगे है. देखे, तो ऐसा मामला है, इसके लिए कांदा जितना भी इस्तिमार करो, खाने पकाने वाले देओ है, उनको पता है, कांदा हमेशा आदा हो, तब यू फुल बेक्ची भरी है, कांदा जिकना है, इसके सभी लोग श्टॉक देखाते बाएं, और इसको जादा से ज़दा जाओं, तो बाद में आ रहा है, तो खिच्री बनाना का, तो और मज़ा आता है, वैसी चीज़े हो जाती ही रोजमरा की जंदली में, तो कोई अगली टाइम बना दूंगी, कोई बाद का, अब इसमे में नमकों और हलजी दालें, इसके इलाभा मैं कोई मसाना इना जिसके, और टामाटर डालों, हाँ, तामाटर जरूर आना, मैंने दो मिडियम साइज के टामाटर आली हूँ, ज्यादा बड़े भी नी, छुटे भी नी, प्रीजन ही कि हमको खटी नी बनाने है, नॉर्मल खाली बनाने है, थोड़ी तीखी हो जाएत अच्छा है, मैं अगर मेल बनाना ने कालेगा, यह सिंपल सोबर भाजी, इसमें एक चमल खल्दी डाली हूँ और इसको बोथ अच्छे से जिला दे, अब इसमें खोड़ी-थोड़ी करके भागी रखाए, जो भाजी डालेगी तो भले ही रेके धोके शूप गई है अगर जैसे देख्ची के अंदर पानी छोड़ना शुरु करणी कर दो देख़ें, पूरी शूखी भाजी है, हाब जैसा मैं इसको गुमारते जाओंगी डेक्ची के अंदर भाणी शुरु कर देख़्वु एपनी मेली डेक्ची भर गई है आपको दिख रहा है ताभी कांदा देख़ी दिखाई देने लेगी अब आप देख़ें पुरी डेक्ची मेली भाजी से भर गई है अब ये बेख़ी का हाल है अब इसको ना जितने बार भी आप गरम करते जाएंगे उसके बारिक आच पर गरम करते जाना और भाजी को घुम तो आपको पानी पूरा सुखा देना इसका और तेल जब जब थोड़े नहीं तब तक आपको इसको ऐसी देखते रहना है आप कई कोई जूसरा काम ना करें इसी पेशान रखेंगे कि पही आप ती इसनी महिनत बेकार नहीं जए भाजी साफ करने वाले को पता होता है इसनी म किढाना पातके इसको अच्छी से पाकाना आता हूं लाटरों हो यहां तो इससी के अंदर होड़े तुका बहुत अच्छा खाने के लिए लगते को जब शुकते जाहत Kitchen लेँ तो खाने के लिए襍ना अघ़्में के लिए मैं पहुत अच्छा लिए लगते। आण गैस की आंच सब तक हमको इसी तरीके से जरा भी नियर्खे नहीं है न और फास आउनल पखाना पकार है आपका दुक्सा हो ज़गा अब्हु भी एफ़ी सब चीजे पास आउनल से नहीं होंगे यह मेरा हो गया है, जो टूर दाल मैंने बताई और आलप की चावली की भाजी बताई तो हमने तूर दाल चावल के साथ चावल सभी को बनाने लाता है, तो देखें, यह मेरा खाना आपको पैसा लगा जरू बताना रहे चाने को लाइक कीजिए, यह कोक्नी लोगों का सिंपल साथा रोटी नहीं बना इसके लिए पाव के साथ चोली की भजी खाए लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए चैनल लेखने के लिए बहुत बहुत थेंक यू